पर हम बात करेंगे कि मनी मैनेजमेंट को कैसे कैलकुलेट किया जाता है, कैसे मनी मैनेज को कंट्रोल किया जाता है और यहाँ पर परफेक्ट ट्रेड करके आप अपने अकाउंट को कैसे ग्रो कर सकते हैं। जी हाँ, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपको एक पेन और डायरी लेकर बैठ जाना है और आपको सबसे पहले ये नोट करना है कि मार्केट नौ बज के पंद्रह मिनट पे ओपन होता है। ओपन होने से पहले यानी कि मार्केट नौ बजते ही जब ओपन होता है तो कहीं ना कहीं नौ बज के सात मिनट पे मार्केट की प्री ओपनिंग हो जाती है। अब आपके पास पीछे बसे सात मिनट। हम आपको जैसा एनालिसिस बता रहे हैं वैसा ही आपको करना है। मार्केट में आपको सात मिनट के अंदर एनालिसिस करके अपने लेवल्स मार्केट में ड्रॉ करके रख देने हैं। फिर मार्केट ओपन होता है नौ बज के पंद्रह मिनट पे। अब मार्केट नौ बज के पंद्रह मिनट पे ओपन होता है, तब आपको उन्हीं लेवल्स, उन्हीं ट्रेड लाइन पे वर्क करना है कि मार्केट कहीं भी गैप अप ओपन हो सकता है, गैप डाउन ओपन हो सकता है। उसके लिए हमें यहाँ पर मार्केट में डरने की बात नहीं है। हमें यहाँ पर मार्केट जहाँ ओपन हुआ वहां पर अपने लेवल को ड्रॉ करके बैठ जाना है और हमें अपने ट्रेड यानी कि ट्रेड हमें कितने लेने हैं दिन में, जैसे कि हम तीन ट्रेड लेंगे या फिर चार ट्रेड लेंगे या फिर दो ट्रेड लेंगे, ये हमें यहाँ पर कंफर्म करना होगा हमें अपने हिसाब से, ठीक है। ये कंफर्म करने के बाद हम मार्केट में ये डिसाइड करेंगे कि हमें किस टाइम कौन सा ट्रेड करना है। तो मैं आपको टाइम जोन भी बता देता हूँ कि मार्केट में जो हमारा टाइम रहेगा वो हमारा टाइम रहेगा प्रॉपर नौ पंद्रह से मार्केट शुरू होता है और यहाँ पर ग्यारह बजे तक हाईएस्ट हम कोई भी ट्रेड अगर बनता है तो कर सकते हैं ग्यारह पंद्रह तक लास्ट। इसके बाद में हम एक बजे से साढ़े तीन तक ट्रेड करेंगे। बीच का जो टाइम है इसमें हम कोई भी ट्रेड नहीं करेंगे। मेरा चार साल का एक्सपीरियंस यही बोलता है कि बीच में अगर आप ट्रेड करते हैं तो कहीं ना कहीं आप या तो ट्रैप में फंसते हैं या फिर आप बार बार अपना एसएल हिट करके अपना बैंक बैलेंस पूरा जीरो कर सकते हैं। ये चीज है। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि मनी मैनेजमेंट कैसे करोगे, इसके लिए आपको प्रॉपर एसएल रखना होगा, यानी कि जो स्विंग टू स्विंग हम एसएल बताएंगे वही रखोगे और यहाँ पर जो टारगेट रखोगे वो भी हम बताएंगे वही टारगेट रखोगे। अगर मार्केट आपको अपना टारगेट एक घंटे बीस मिनट पांच मिनट जब भी देता है तो आप अपना प्रॉफिट बुक करिए और वहां से निकल जाइए। जब तक मार्केट आपको अपना टारगेट नहीं देना है आपको ट्रेड एग्जिट नहीं करना है। अब मैं हम आपको ये भी बताएंगे कि कभी कभार मार्केट ट्रेड लेने के बाद साइडवेज हो जाता है तो वहां पर आपको किस प्रकार से ट्रेड को एग्जिट करना है। तो ये सारी चीजें हम आपको नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, बस आप कंटिन्यू हमारे साथ बने रहिए। और अगर आप प्रॉपर साइकोलॉजी के साथ ट्रेड करते हैं तो यहाँ पर आप देखिए, आप कभी भी ये चीज ध्यान रखिए कि अगर आप, आप यहाँ पर ये कंफर्म करते हैं कि हम यहाँ पर दिन में तीन ट्रेड ही करेंगे तो आपको तीन ट्रेड ही करने हैं। अगर तीन ट्रेड में भी आपका लॉस हो जाता है तो आपको और ट्रेड आज करने ही नहीं है। बस मार्केट में आप यहाँ पर सेटअप को बंद कीजिए, आप क्लोज कर दीजिए और आप यहाँ पर आराम कीजिए, तभी आप मनी मैनेजमेंट को कंट्रोल कर पाओगे। क्योंकि जब तक आप एसएल एंड प्रो टारगेट यानी कि आप अपना स्टॉप लॉस और टारगेट फिक्स नहीं करोगे तब तक आप मार्केट से पैसा नहीं बना पाओगे। चलिए नेक्स्ट सीरीज में बात करते हैं।